नमस्ते दोस्तों KADrecipes में आपका स्वागत है। वेट लॉस करना चाहते हो तो ये वाली रेसिपी ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। बहुत ही टेस्टी, बहुत स्वादिष्ट बनती है। कटोरिया भर भर के खाओगे तब भी इससे कोई नुकसान नहीं होता है। ये एक चम्मच oil वाला पोहा का नमकीन है, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप यहाँ पे हल्की सी भूख के लिए ये वाला नाश्ता बना सकते हो। शाम की हल्की सी भूख के लिए बहुत ही बढ़िया नाश्ता है। एयर टाइट डब्बे में रखोगे तो महीने तक भी ये ख़राब नहीं होता है। तो पोहा को मैंने यहाँ पे ले लिया है। इस तरह से पोहा मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाता है। इसको हमें छन्नी की मदद से अच्छे से साफ़ कर लेना है। उसके बाद हमें इसको यूज़ करना है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई को हमें थोड़ी टाइम के लिए गर्म कर लेना है। उसके बाद हमें इसके अंदर पोहा डाल देना है। मैं यहाँ पे oil नहीं डाल रही हूँ, ये बहुत ही कम oil में मैं बना रही हूँ, इसलिए यहाँ पे बिल्कुल भी oil नहीं डाला है। बिना oil के भी ये पोहा यहाँ पे बहुत ही बढ़िया भून जाएगा आपका। आपको यहाँ पे इसको छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, आपको यहाँ पे कंटिन्यू चलाते रहना है। आप छोड़ दोगे तो पोहा यहाँ पे कहीं से पक्का रह जाएगा, कहीं से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए आपको ये वाला स्टेप ज़रूर करना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। इस बात का खास ध्यान रखें। इस तरह से आप पोहा भूनोगे तो आपके पोहा सारे ही अच्छी तरह से भून जाएँगे, एक भी पोहा यहाँ पे कच्चा नहीं रहेगा। इस तरह से हम इसको भून लेंगे। जब ये भूनने लगेगा तो इसका हल्का सा रंग भी चेंज होने लगेगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इसका रंग। और आप इसको हाथों की मदद से भी तोड़ के देख सकते हो। ये बहुत ही इसमें आवाज़ आ जाएगी तो आपको पता चल जाएगा ये अच्छे से भून चुके हैं, टूट जाएँगे। पहली बार आप करोगे तो यहाँ पे कढ़ाई गर्म होती है, उसी में थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है। दूसरी बार ये वाला स्टेप बहुत ही जल्दी हो जाता है। यहाँ पे हमारे पोहा यहाँ पे भून चुके हैं, आप देख सकते हो मैं इस तरह से हाथों से तोड़ रही हूँ तो ये बहुत ही अच्छी तरह से टूट रहे। तो हम इस पोहा को अब एक प्लेट के अंदर निकाल देंगे। ये पोहा अच्छे से भून चुके हैं, आप देख सकते हो इसका रंग भी थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे मैं एक प्लेट के अंदर ये वाला पोहा निकाल दूंगी।
और इसे हम थोड़ा फैला लेंगे क्योंकि ये गर्म होता है तब भी ये थोड़ा थोड़ा पकता ही है आपस में, इसीलिए हमें फैला के रख देना है। इस बात का खास ध्यान रखें। मैं यहाँ पे दूसरी बार भी इसी तरह से पोहा भून लूँगी। आप थोड़े थोड़े पोहा इसी तरह से भूनोगे तो आपके पोहे यहाँ पे अच्छे से भुनेंगे। एक बार में इकट्ठा डाल दोगे तो यह कहीं पे कच्चे कहीं पे पक्के रह जाते हैं, इसीलिए आप थोड़े थोड़े ही पोहा डाल के भुनो, बहुत ही बढ़िया भून के आएँगे। थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा लेकिन बहुत ही टेस्टी भी नमकीन बनेगा। तो ये वाला पोहा भी हमारा यहाँ पे भून चुका है, आप देख सकते हो इसका भी रंग चेंज हो चुका है। इसे भी हम प्लेट में निकाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने पोहा को निकाल दिया है एक प्लेट के अंदर। अब हम इसके लिए तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई फिर से ही गरम रख दी है और इसके अंदर मैं एक चम्मच जितना oil डाल रही हूँ। आप यहाँ पे आधी चम्मच जितना भी oil डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने मूंगफली के दाने ले लिए हैं। आप यहाँ पे नमक के अंदर मूंगफली रोस्ट करके भी डाल सकते हो। आप बहुत ही कम यूज़ किया हुआ नमकीन बनाना चाहते हो तभी मैं यहाँ पे सौंफ डाल रही हूँ और कड़ी पत्ता डाल दूँगी और हल्दी पाउडर आप यहाँ पे ही डालें, जिससे कि नमकीन का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा आपका। इस तरह से हम मूंगफली को अच्छी तरह भून लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे किशमिश डाल देंगे। आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट को भी नमक के अंदर थोड़ा सा करके ले सकते हो और oil में भी डाल सकते हो। अब हमारा तड़का हो चुका है तो मैं यहाँ पे पोहा डाल दूँगी और इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आपको यहाँ पे हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। अब मैं यहाँ पे नमक डाल दूँगी। एक चम्मच जितना मैंने नमक डाल दिया है यहाँ पे। लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी मैं और इसे हम मिक्स कर लेंगे। हमने इसको पहले से ही भून के रखा था तो हमें ज़्यादा इसको भूनने की भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे।
अब मैं यहाँ पे रोस्टेड तिल डाल रही हूँ। आपके पास रोस्टेड तिल नहीं है तो आप यहाँ पे oil के अंदर तिल डाल सकते हो। आप यहाँ पे चीनी पाउडर भी डाल सकते हो। आपको मीठा पसंद है तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया हमारा नमकीन बना है, बहुत ही बढ़िया बन के आया है ये वाला नमकीन। ज़रूर इस तरह से बना के ट्राई कीजिए, ज़रूर पसंद आएगा सभी को। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।